सो रिफ्रैक्शन में जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो हमारा है यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। कि अगर फर्स्ट हम देखेंगे कि अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर न्यूमेरिकल आते हैं तो वो किस बेस पर आ सकते हैं और हम उन्हें किस टाइप से सॉल्व करेंगे। लेकिन इससे पहले यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर न्यूमेरिकल सॉल्व करने से पहले एक बार हम फॉर्मूले देख लेते हैं कि यहाँ पर फॉर्मूले कौन-कौन से यूज़ होने वाले हैं। दैट इज़ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर म्यू से, हमने देखा था एक्सप्लेनेशंस में। नेक्स्ट फॉर्मूले यहाँ पर कौन-कौन से यूज़ होने वाले हैं, इसके लिए जब कभी भी आपको फॉर्मूले याद करने होंगे कि हम यहाँ पर कौन-कौन से फॉर्मूले यूज़ करेंगे, तो सिंपली आप यहाँ पर दो मीडियम्स बना लें। लाइक ये रहा आपका ए मीडियम और ये रहा बी मीडियम। अब एक रे कैसे ट्रैवल करेगी, एक मीडियम से दूसरे मीडियम की तरफ जा रही होगी ये रे ऑफ कोर्स, और यहाँ पर एक नॉर्मल भी होगी, लाइक इस तरह से ये एक हो गई यहाँ पर नॉर्मल। तो यहाँ पर आपको क्या-क्या पता है, लाइक ये वाला एंगल आई है, ये वाला एंगल आर है, तो एंगल्स के अकॉर्डिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, एक तो ये फॉर्मूला आता है, दैट इज़ अगर आपको यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखना है बी का, दैट इज़ म्यू बी, फिर भले ही लाइट किसी भी डायरेक्शन में जा रही हो, क्योंकि एंगल्स पर एक तरह से लाइट की जो डायरेक्शन है वो डिपेंड नहीं करती। तो म्यू बी जो है वो यहाँ पर हो जाएगा that is sine I divided by sine R, और ये बी किसके रिस्पेक्ट में, that is B with respect to A, क्योंकि बी मीडियम का ए रिस्पेक्ट में हम यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देख रहे हैं। आपको याद आ गया होगा जब आपने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर बेस वो टॉपिक सीखा था, वहाँ पर ट्रिक्स भी सीखी थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक एंगल्स पर हम एक तरह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को कंपेयर कर सकते हैं अगर समझे तो। नेक्स्ट हमने ये सीखा था कि हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को अब किससे कंपेयर करते हैं, लाइक एक तो हो गया हमारे पास एंगल्स, दूसरा होता है हमारे पास स्पीड। तो यहाँ पर स्पीड किसके ऊपर आएगी, किसके नीचे आएगी, सेम एज इट इज़, जैसा आई, यहाँ पर आप देखना चाहते हैं बी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, speed of light in just as it is I, I यहाँ पर आ रहा है यानी कि मीडियम ए में, तो velocity of light in A divided by velocity of light in B, और we can say speed of light in B, और यहाँ पर आ जाता है हमारा ए, क्योंकि एंगल आई भी ए में था और ए मीडियम में था, और एंगल आर भी दूसरा जो एंगल है वो बी मीडियम में था। तो इस अकॉर्डिंग हमने देखा था कि हम फॉर्मूले लिखते हैं। और तीसरा फॉर्मूला इन दोनों का बिल्कुल ऑपोजिट होता है, क्योंकि यहाँ तो आपने एक तरह से ए डिवाइडेड बाय बी करा, यहाँ भी साइन आई साइन आर करा, और आई तो ए में है और ये बी में है, तो यहाँ भी ए डिवाइडेड बाय बी हुआ। लेकिन अब हम क्या करते हैं थर्ड चीज़ में, थर्ड हम कर देते हैं बी डिवाइडेड बाय ए, लेकिन बी किससे डिवाइड हो रहा है यहाँ से, ए से। कब, जब हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बी का कैलकुलेट करें, लेकिन कैसे, खुद रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस को कंपेयर करके, that is absolute refractive index of B divided by absolute refractive index of A. यानी कि यहाँ पर हम एक तरह से अब तीनों में हमने क्या निकाला है, यहाँ पर क्या फाइंड आउट करा है, ये म्यू बी का क्या मतलब है, यहाँ पर म्यू बी का मतलब है यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ बी, और मैं यहाँ अगर ए पुट कर देता हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा विद रिस्पेक्ट टू ए, यानी कि ए के रिस्पेक्ट में। अगर यहाँ पर ए नहीं होता तो ये किसके रिस्पेक्ट में होता, लाइक ए अगर नहीं है तो ये एक तरह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो होगा लेकिन एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा बी का, और एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसके कंपैरिजन में होता है, with respect to vacuum, vacuum के कंपैरिजन में। तो ये हो जाता है हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के तीन फॉर्मूले होते हैं। हमने सीखा था कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सिर्फ एक कंपैरिजन होता है, और ये सारी ट्रिक्स हमने वहाँ भी सीखी थी कि फॉर्मूले और बेटर तरीके से किस तरह से फॉर्म करे जा सकते हैं। नेक्स्ट, अब इन तीन फॉर्मूले बेस पर ही हमारे पास जो क्वेश्चन आएँगे वो यहाँ पर प्रेजेंट होंगे और उन्हें ही हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। लाइक हमारे पास जो क्वेश्चन है वो ये है, the figure shows a ray of light as it travels from medium A to B. तो मीडियम ए से बी की तरफ वो रे ऑफ लाइट ट्रैवल कर रही है। नेक्स्ट हमें क्या पता है यहाँ पर, ये एंगल आई हमने फिलहाल माना हुआ है क्योंकि ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा और ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर देखें कि यहाँ पर पूछा क्या गया, like our solution will be like refractive index of medium A, यानी कि ए मीडियम का हमें बताना है विद रिस्पेक्ट टू बी, लेकिन यहाँ पर हमें गिवन क्या है, सिर्फ एंगल। एंगल हम एक बार पुट कर लेते हैं कि एक्चुअली में क्वेश्चन में क्या-क्या ये एंगल्स गिवन है। लाइक आई आपको गिवन है 45 डिग्री एंड आर आपको गिवन है 60 डिग्री। ये हमने खुद ऐड कर लिया क्योंकि यहाँ पर मिस हो गया था ये। तो आई यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस क्वेश्चन में गिवन है 45 degree and angle of refraction यहाँ पर गिवन है 60 डिग्री। और हमें बताना क्या है यहाँ पर, स्पीड हमें नहीं गिवन लेकिन एंगल्स गिवन है। तो जब कभी भी हम एंगल्स के अकॉर्डिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं तो ये बहुत ईजी है। लाइक किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ए का। तो इसके बाद हमें सेकंड पार्ट में, ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट को भी लिख लेते हैं। सेकंड पार्ट में हमें क्या करना है, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करना है यहाँ पर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बी का। तो बी का यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा, अगर हम बी का अभी फ़िलहाल पहले बी का देखें तो बी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है sine I divided by sine R. अगर आप यहाँ पर इस डायग्राम में देखें तो यहाँ भी यही हो रहा था, क्योंकि हम बी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट कर रहे हैं तो sine I upon sine R हम करते हैं, यानी कि जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उसकी वैल्यू यहाँ पर नीचे आ जाती है। नेक्स्ट, इसके बाद म्यू ए यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ए का, लेकिन अगर हम दोनों में देखें, यहाँ पर ए के रिस्पेक्ट में, यहाँ पर बी के रिस्पेक्ट में। नेक्स्ट, यहाँ पर अगर हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ए का देखें तो ए का क्या होगा, यहाँ पर ए ये वाला मीडियम है तो इसका जो, इसकी जो वैल्यू होगी वो आ जाएगी यहाँ पर नीचे, that is इसकी वैल्यू तो साइन आई होगी क्योंकि यहाँ पर एंगल आई प्रेजेंट है, एंड ऊपर हमारे पास आ जाएगा साइन are. अब क्या करना है आपको, जस्ट यहाँ पर वैल्यूज़ पुट करनी है। वैल्यूज़ किस किस की पुट करनी है, लाइक like, यहाँ तो हो जाएगा हमारे पास sine sixty degree divided by sine forty five degree, and यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास sine forty five degree divided by sine sixty degree, और साइन सिक्सटी डिग्री हमारे पास होता है that is root three upon two, और साइन फोर्टी फाइव डिग्री होता है हमारे पास वन अपॉन रूट टू। तो ये जो टू है इसे हम root two multiplied by root two भी लिख सकते हैं, और एक रूट टू से एक रूट टू कट हो जाएगा, तो आंसर आएगा आपका that is root three divided by root two. यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा one upon root two divided by root three upon two आना चाहिए, क्योंकि साइन सिक्सटी की वैल्यू यहाँ पर टू होती है, तो इसे हम लिख देंगे root two multiplied by root two. तो एक रूट टू से एक रूट टू यहाँ भी कट हो जाएगा, तो ये आंसर आ जाएगा हमारे पास that is root two divided by root three. तो एंगल्स के अकॉर्डिंग तो बहुत सिंपली आप बता देंगे, क्योंकि अगर आपको यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो इतना सा पार्ट आपको जो एक्सप्लेनेशन वीडियोस में देखा था ये पूरा लर्न करना होगा अच्छे से कि किस टाइप से ये होता है। हमेशा अगर आपने एक छोटा सा डायग्राम बनाना सीख लिया और इसके अकॉर्डिंग आपने फॉर्मूले एग्जाम्स में पहले ही लिख लिए तो बहुत ईजीली आप ये सारे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे।